हाय दोस्तों, मैं वेद। यह वन दरोगा पोस्ट का लेक्चर 3 है। लेक्चर 1, लेक्चर 2 का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जरूर देखें। वन दरोगा पोस्ट में आपका रासायनिक विज्ञान में पहला यूनिट जो है आपका परमाणु संरचना। परमाणु संरचना, परमाणु संरचना में आपको पढ़ना क्या है? आपको पढ़ना है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की गणना करना कि मतलब किसी परमाणु में, मतलब किसी भी एटम में कितने प्रोटॉन हैं, कितने न्यूट्रॉन हैं, कितने इलेक्ट्रॉन हैं। दूसरा जो आपका सिलेबस में दिया गया है वन, वन दरोगा पोस्ट के लिए आपका समस्थानिक तथा समभारिक। समस्थानिक को इंग्लिश में आपका आइसोटोप, आइसोटोप, समभारिक को आपका आइसोबार कहते हैं। क्लियर हो गया? आज हम स्टडी कर रहे हैं परमाणु संरचना, एटॉमिक स्ट्रक्चर, जिसमें हम आज स्टडी करेंगे, आज हम सीखेंगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की गणना। दूसरा हम सीखेंगे समस्थानिक, समभारिक किसे कहते हैं, और इसका मैं आपको प्रॉब्लम्स भी बताऊंगा, इसलिए वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें, सीखते हुए चले, क्योंकि यहां से आपका 100% क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले मैं परमाणु के बारे में आपको बताता हूं। परमाणु, एटम, बेसिक कंसेप्ट थोड़ा सा ले ले बस। मैं आपको ये नहीं बताऊंगा, परिभाषा बताऊंगा, ये है वो है, नहीं। मैं आपको आपके एग्जाम वस्तुनिष्ठ प्रश्न अर्थात ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे तो उसी के हिसाब से मैं आपको कंसेप्ट बताता हुआ चलूंगा। जैसे मान ला कि हमने एक परमाणु ले लिया है, क्लियर, एक परमाणु लिया है, ये परमाणु है, परमाणु एटम, क्लियर। अब इस एटम के अंदर नाभिक होता है। देखिए मैं कंसेप्ट कैसे बताऊंगा आपको, देख लो, ये आपका नाभिक है। अब नाभिक के अंदर कौन-कौन रहता है? न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। देखो एन का मतलब न्यूट्रॉन, पी का मतलब प्रोटॉन, समझ में आ गया। और बाहर कौन घूमता है? इलेक्ट्रॉन। ये आपका इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ कक्षाओं में घूमता है। ये क्या है आपका? नाभिक है, क्लियर, नाभिक है। ये क्या है आपका? ये है न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन हो गया। और ये आपका क्या हो गया? प्रोटॉन।
क्लियर। तो इसका मतलब क्या हुआ? नलायक पति इश्कबाज। एन का मतलब नलायक, पी का मतलब पति, ई का मतलब इश्कबाज। तो आप इससे याद है, नलायक पति घर में है और बाहर जाके इश्कबाजी करता है, तो नलायक पति इश्कबाज। तो आपको ये याद रखना है। तो अब कुछ बातें मैं आपको यहां पर बताता हुआ चलता हूं। पहला चीज ये देखो, इलेक्ट्रॉन के बारे में आप जान ले। इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन ई से इसको प्रदर्शित करते हैं। द्रव्यमान इसका कितना होता है? द्रव्यमान, द्रव्यमान मतलब एम ई, एम ई का मतलब ई का मतलब इलेक्ट्रॉन, एम का मतलब मास, मतलब इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है आपका? 9.1 इंटू टेन की power minus thirty one KG, kilogram. Clear. अब इसका आवेश कितना होता है? आवेश, आवेश इसका होता है मतलब चार्ज, इसका चार्ज होता है आपका एक दशमलव छह गुणे दस घात माइनस उन्नीस coulomb. Charge on the electron is 1.6 into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। क्लियर। अब उसके बाद इसकी प्रकृति क्या होती है? नेचर, ये क्या होता है? ऋणात्मक प्रकृति का होता है, ऋणात्मक। ये आपका इलेक्ट्रॉन के बारे में हो गया, तो आप इसे कॉपी करते हुए जाना क्योंकि ये सब आपका एग्जाम में आ सकता है। उसके बाद प्रोटॉन की बात करें, प्रोटॉन, प्रोटॉन को किससे प्रदर्शित करते हैं? पी से। इसका द्रव्यमान क्या होगा? द्रव्यमान मतलब mass, M P, mass of the proton, इसका कितना होगा? 1.673 इंटू टेन की power minus twenty seven kilogram. Clear. ये तो आवेश कितना होगा? द्रव्यमान प्रोटॉन पर आवेश कितना होता है, मतलब चार्ज कितना होता है आपका? एक दशमलव छह गुणे दस घात माइनस उन्नीस कूलाम। ठीक। अब उसके बाद प्रकृति क्या होगी इसकी? ये माइनस होता है, इसका मतलब कौन सी प्रकृति होगी इसकी? ऋणात्मक, ऋणात्मक प्रकृति होगी। अब ये भी आपके तीन पॉइंट्स थे, आप इसको नोट कर लीजिए। उसके बाद हम स्टडी करेंगे न्यूट्रॉन के बारे में। न्यूट्रॉन, ठीक है, न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एन से, ठीक है, इसे एन से डिनोट करते हैं। तो अब क्या होगा इसका द्रव्यमान?
मान, इसका जो द्रव्यमान होगा एम एन, न्यूट्रॉन का mass is equal to 1.675 into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। अब आप सोच रहे होंगे कि दोनों नहीं, प्रोटॉन का कितना था 1.673, इसका कितना है 1.675। इसका मतलब ये अंतर है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के द्रव्यमान में। उसके बाद आपका क्या आता है? आवेश। आवेश इस पर क्या होता है? इस पर आवेश क्या होता है? शून्य। शून्य बटा सन्नाटा मतलब शून्य, जीरो। प्रकृति इसकी कैसी होगी आपकी? प्रकृति इसकी कैसी होगी? उदासीन। और इसको किसने खोजा था? इन्वेंशन किसने किया था? इसको देखा किसने था आपका? जेम्स चैडविक ने। किसने? जेम्स चैडविक। चैडविक ने देखा हुआ था। ये तो आपका न्यूट्रॉन के बारे में हो गया। अब मैं इनकी गणना करूंगा, क्लियर होना चाहिए आपका। गणना किसी भी परमाणु में इनकी गणना, जो कि आपके सिलेबस में दिया गया है कि किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी है, आपका प्रोटॉनों की संख्या कितनी है। तो रिलैक्स मूड में आप इसे सीखने के लिए तैयार हो जाए। क्लियर? तो अब यहां पर क्या होगा कि सबसे पहले आपको मैं X एक परमाणु लेता हूं। क्लियर? X एक क्या है? परमाणु। X क्यों लिया भाई? X के बारे में ही पता है ना हमको, Y Z तो पता नहीं। एक्स गर्लफ्रेंड के बारे में सबको पता है, लेकिन वाई जेड के बारे में पता है नहीं पता ना भाई, कौन आएगी, कौन सी गर्लफ्रेंड बनेगी, किससे शादी होगी, नहीं पता। लेकिन एक्स वाली सबको पता, बड़ी सुंदर थी, सिंपल मेरा कहां माना करती थी एक्स। अब एक्स आप समझ जाओ कि एक्स क्या है, एक परमाणु है। ऊपर अगर ए लिखा है, ऊपर क्या होता है मैं सिंबल बताता हूं, ऊपर ए है, नीचे आपका क्या है, जेड है। तो ए क्या होता है, ए है क्या? ए है आपका द्रव्यमान, द्रव्यमान परमाणु का क्या आपका द्रव्यमान है। क्लियर? जेड क्या है आपका, जेड क्या है आपका द्रव्य अ, परमाणु संख्या, परमाणु संख्या, ठीक है, एटॉमिक नंबर। परमाणु संख्या मतलब एटॉमिक नंबर। क्लियर? द्रव्यमान को क्या बोलते हैं? एटॉमिक मास, मास है। क्लियर? कोई डाउट नहीं होना चाहिए, नहीं तो मेरे सिखाने का क्या फायदा। क्लियर? ये एक्स क्या हुआ? परमाणु हुआ। ठीक है, अब आपको क्या समझना, ये हो गया। अब यहीं पर मैं आपको बता रहा हूं, ये परमाणु एटॉमिक नंबर है, यही होता है आपका प्रोटॉनों की संख्या, प्रोटॉनों की संख्या, ठीक है। अब द्रव्यमान में कौन कौन होंगे आपके? द्रव्यमान में कौन होंगे? M plus, sorry, N plus P. N plus P का मतलब सिखाया इसलिए मैंने, एन क्या है यहां पर? न्यूट्रॉन। एन क्या है यहां पर? न्यूट्रॉन। पी क्या है? प्रोटॉन। इसका मतलब क्या? न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन, ठीक है, क्लियर हो गया। अब आपको ये चीजें तो क्लियर आ गई, और अगर स्टेबल है तो यही क्या है आपका? इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो मैं आपको पहला उदाहरण बताता हूं, क्लियर। अगर आपसे पूछा जाए, यहां क्लियर कर लो सबसे पहले, अगर पहला एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल अगर मैं देता हूं, देखो अगर सेवन एन फिफ्टीन लिखा है, ठीक, सेवन एन फिफ्टीन, उसको सीख लो क्या है। एक्स क्या है? कोई परमाणु, एन क्या हुआ? एक्स की जगह पे आ गया, ठीक है। जेड की जगह पे क्या है? सात। जेड की जगह पे क्या है आपका? सात। और ए की जगह पे क्या है आपका? ए की जगह पे क्या है आपका? पंद्रह, ठीक है। तो पंद्रह क्या हुआ आपका? एटॉमिक मास, मतलब परमाणु द्रव्यमान। सात क्या हुआ आपका? परमाणु संख्या। अगर आपको अब इसमें प्रोटॉनों की संख्या पूछेगा तो आप कैसे जवाब दोगे? वहां ऑप्शन में देगा दस, तीन, सात, पांच। मैंने क्या बोला, ये जितना हो वही आपकी प्रोटॉनों की संख्या होगा। प्रोटॉनों, प्रोटॉनों की संख्या, ठीक है, देख लो seven N, seven N fifteen लेता हूं, ठीक है। अब देखो यहां पर अगर आपको बतानी हुई प्रोटॉनों, प्रोटॉनों की संख्या, मैंने क्या बोला था, प्रोटॉनों की संख्या P बराबर किसके, Z के। ये देखो प्रोटॉनों की संख्या क्या है, P है, P क्या है, Z है। इसका मतलब क्या हुआ, प्रोटॉनों की संख्या कितना आएगा, पंद्रह, सॉरी प्रोटॉनों की संख्या कितनी आएगी, सात। ये देखो प्रोटॉनों की संख्या यही होगी, ठीक है। अब आपको क्या चाहिए, न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या चाहिए तो क्या करोगे आप, ये पंद्रह है एटॉमिक मास, एटॉमिक मास पंद्रह है तो आपको पता है ए बराबर क्या होता है, M plus, sorry P plus N के, ठीक है, P plus N के। आपको यह चीज पता चल गया है कि atomic mass A, atomic mass 15 है, एटॉमिक मास 15 है, तो अब यहां पर देखो ये क्या हो गया, एटॉमिक मास 15 तो 15 बराबर P कितना है 7, अभी निकाल लिया हमने 7 प्लस एन, तो एन कितना हो जाएगा आपका, एन बराबर कितना होगा 15 माइनस 7, तो 8 7 कितना होता 15, एन बराबर क्या है 8, ठीक है। ये आपका निकल गया प्रोटॉनों की संख्या। मैं अब आपको दूसरा उदाहरण बताता हूं, क्लियर, इसे आप नोट कर लो। ठीक, अगर ऑक्सीजन दिया हो ओ ओ एट एटीन, ठीक है, एट ओ एटीन दिया है, तो ये क्या है आपका, इसमें आपको क्या चाहिए बोलो, प्रोटॉनों की संख्या चाहिए, प्रोटॉनों की संख्या P, प्रोटॉनों की संख्या चाहिए, कितना हो जाएगा, देखने वाला तो तुरंत बता देगा 8 हो जाएगा। अब देखो ये क्या है आपका, A है, 18 क्या है A, ये क्या है आपका Z। Clear, सिखा रखा आपको, वीडियो स्किप मत करना, इसको सीखते हुए चलना, क्योंकि यहां से एक क्वेश्चन बनेगा आपका। अब यहां पर देखो प्रोटॉनों की संख्या कितनी हो जाएगी बोलो, P बराबर कितना होगा 8, ये। अब आपको क्या चाहिए, न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या, न्यूट्रॉनों की संख्या चाहिए तो ए बराबर एटॉमिक मास ए है ना, ए बराबर किसके होता है, M plus sorry N plus P के। P दे रखा, P कितना है, P कितना है आपका बताओ, P आपका 8 है, तो इसका मतलब क्या होगा, और A कितना 18, इसका मतलब 18 बराबर, क्लियर, एन, एन निकालना है प्लस P कितना 8, तो 18 में से एन बराबर कितना होगा, ये इधर चलाएगा, तो 18 माइनस 8, एन बराबर कितना आया 10 न्यूट्रॉन, तो कितने न्यूट्रॉन हो गए आपके 10, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन कैसे देगा, अब देखो अगर मैं बोलूं क्वेश्चन आपको बताता हूं, ठीक, देखो क्वेश्चन कैसे बनेगा, उस क्वेश्चन को आप सीख लो। क्वेश्चन इस वे में बनेगा, किसी परमाणु, ठीक है, किसी परमाणु जेड एक्स ए में, जेड एक्स ए में द्रव्यमान, द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या मतलब ए 20 है तथा प्रोटॉनों, प्रोटॉनों की संख्या 7 है। प्रोटॉनों की संख्या क्या है? 7 है। तो न्यूट्रॉनों, न्यूट्रॉनों मतलब एन की संख्या है, संख्या है। तो ऑप्शन दे देगा आपको, ए दे देगा 13, बी दे देगा 12, सी दे देगा आपका 20, डी दे देगा आपका 21। ठीक है, ये ऑप्शन उसने बना दिए। ठीक है, अब इन ऑप्शनों में आपको बताना है कितना होगा। आप सभी को पता है परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान ए बराबर किसके होता है? प्रोटॉन मतलब पी प्लस न्यूट्रॉन क्या एन। क्लियर? तो परमाणु द्रव्यमान क्या है? ए बराबर क्या होगा? पी प्लस एन के। ए दे रखा 20, एन पी दे रखा, प्रोटॉनों की संख्या 7, इसका मतलब 20 बराबर क्या आएगा यहां पर बोलो, आ, 7 प्लस एन के। तो एन बराबर कितना होगा? 20, 20 7 इधर चला आएगा तो क्या बोलो 20 माइनस 7, तो एन बराबर कितना होगा? 20 में से 7 गए, कितना हुआ जल्दी बोलो, 13। ठीक है, 13 7 आपका क्या होता है? 20 हो जाएगा। तो आंसर आपका 13 आएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है आपका? ए। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, तो आप प्रोटॉनों, अब इलेक्ट्रॉनों की संख्या कैसे निकालोगे? ठीक, अगर आप इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालें, इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ठीक है, अगर एट ओ एटीन दिया हुआ, इलेक्ट्रॉनों की संख्या चाहिए, इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर परमाणु की संख्या, लेकिन अस्थायी रूप से, तो इलेक्ट्रॉनों की भी संख्या कितनी आ जाएगी आपका 8, लेकिन क्या होना चाहिए? स्टेबल होना चाहिए। ठीक है, अब हम अगला टर्म्स चलते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन और कराता हूं, उसके बाद मैं आपको समस्थानिक और समभारिक बताऊंगा। क्लियर? समस्थानिक और समभारिक, ठीक। किसी तत्व जेड एक्स ए में, जेड एक्स ए में प्रोटॉनों की संख्या, प्रोटॉनों की संख्या 20 तथा न्यूट्रॉनों की संख्या की संख्या 21 है, 21 है, तो Z तथा A का मान होगा। ए ऑप्शन, ए तथा, तो Z तथा A, चलो चलो मैं बताता हूं, हाँ चलो, Z तथा A का मान होगा। ऑप्शन में, ऑप्शन में क्या हो जाएगा, यहां पर देखो ऑप्शन बनाता हूं, ए में इकतालीस, इकतालीस, बीस, ठीक है। बी ऑप्शन आपका बनाता हूं बीस, इकतालीस, ठीक है। सी बनाता हूं इक्कीस, अट्ठारह। डी बनाता हूं ऑप्शन कोई नहीं, कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं। अब कैसे इसको सॉल्व करोगे, ठीक है। अगर आपको इसे सॉल्व करना है तो आप सीख जाओ, मैंने कंसेप्ट जो आपको बताया हुआ है, ठीक। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इसे सॉल्व करना। मैंने आपको क्या प्रोटॉनों की संख्या दे रखा, मतलब P बराबर कितना दे रखा, 20, क्लियर। तो Z, Z क्या होता है, वही प्रोटॉनों की संख्या होती है, परमाणु क्रमांक बराबर, इसका मतलब P बराबर किसके होता है, Z के। इसका मतलब क्या हो गया बोलो, Z बराबर किसने का 20, क्लियर। अब आपको देखना है Z, Z 20 आ गया, अब 20 इधर है, देखो Z निकाला, A कितना, A क्या है आपका, द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या द्रव्यमान संख्या ए बराबर किसको होता है? पी प्लस एन के, मतलब प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। तो प्रोटॉन कितना है? 20, न्यूट्रॉन कितना है आपका? 21। तो ए कितना हुआ, द्रव्यमान संख्या कितना होगा? 20 और 21 कितना? 41। तो दूसरा 41 आ गया। तो आपका ये क्वेश्चन बनकर के तैयार हुआ, बी वाला सही है। तो ये इस तरह से क्वेश्चन आएंगे। तो अब हम स्टार्ट करते हैं आपको बताना समस्थानिक तथा समभारिक। पहले समस्थानिक बता देता हूं। समस्थानिक यह भी इंपॉर्टेंट है। समस्थानिक को हम क्या बोलते हैं आपका? आइसोटोप, आइसोटोप, समस्थानिक, ठीक है। पहले तो आप बिल्कुल रिलैक्स मोड में हो जाइए, जो आपने सीखा उसको आराम से भूल जाइए, क्योंकि अब हम समस्थानिक सीखेंगे। आइसोटोप आपको सीखने की चाहत होनी चाहिए। याद रखना, यह आपका इसी के लिए नहीं कि वन दरोगा पोस्ट के लिए, क्योंकि साइंस तो आपको नाइन्थ टेंथ की सीबीएस टेंथ की आपकी जो है एनसीईआरटी बेस्ड, तो हमेशा पढ़ना ही पड़ेगा, चाहे पीसीएस हो, चाहे आपका ग्रुप डी हो, ग्रुप सी हो, आपका कोई भी पोस्ट हो, एसएससी हो, कोई भी पोस्ट आती है तो उसके लिए आपको इसे पढ़ना ही पड़ता है। क्लियर? तो समस्थानिक जो आपका समस्थानिक है, समस्थानिक पहले तो सीख लो। एक्स मैंने बताया, एक्स है मजेदार मिर्च मसाला, एक्स क्या है? कोई भी तत्व का परमाणु है। जेड क्या है? परमाणु संख्या, परमाणु संख्या पता रखा भाई साहब उस्ताद। ए क्या है? द्रव्यमान संख्या, ठीक है। समस्थानिक किसे बोलेंगे? समस्थानिक मतलब वे तत्व, देखो वे तत्व जिसमें परमाणु, परमाणु क्रमांक, अब देखो परमाणु क्रमांक मैं बोल रहा हूं, लेकिन क्वेश्चन वहां पे ट्विस्ट लेगा, मुड़ाव लेगा कि परमाणु क्रमांक या प्रोटॉन, क्योंकि मैं अभी आपको पीछे बताया है मैंने परमाणु क्रमांक किसके बराबर होता है? प्रोटॉनों की संख्या के, अर्थात प्रोटॉनों की संख्या Z बराबर प्रोट-, प्रोटॉनों की संख्या P बराबर परमाणुओं की संख्या Z, मतलब P बराबर उस्ताद Z के। क्लियर? प्रोटॉन बराबर किसके होते हैं? परमाणु संख्या के। क्लियर हो गया?
वे तत्व जिसमें परमाणु क्रमांक क्या क्या प्रोटॉन समान होते हैं। देखो ये लाइन कर दिया ना, डाउट नहीं होना चाहिए। ये देखो ये समान, वे तत्व जिनमें प्रोटॉन मतलब की संख्या परमाणु क्रमांक की संख्या समान होती है समस्थानिक कहलाते हैं, समस्थानिक। ठीक, अब उदाहरण देख लो, उदाहरण देखो भाई साहब, मजेदार उदाहरण। ठीक, पहला उदाहरण, अब उदाहरण भी आते हैं किस वे में आएंगे देख लो। पहले आपका अगर ये हो गया हाइड्रोजन दो वन, पहला उदाहरण हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एच, एच के तीन समस्थानिक होते हैं, एच के तीन समस्थानिक होते हैं, कौन कौन सा, one H one comma one H two comma one H three. ये देखो, ये अब पूछा भी जाता है कि अब देखो इसमें क्या है, परमाणु क्रमांक देखो वन वन है, ये देखो एक इसका भी एक, लेकिन क्या है द्रव्यमान संख्या क्या है बोलो, भिन्न भिन्न, द्रव्यमान संख्या एक दो तीन भिन्न भिन्न है। मैंने क्या लिखा है, वे तत्व जिसमें परमाणु क्रमांक क्या समान होते हैं, समस्थानिक होते हैं। क्लियर, परिभाषा तो रहेंगी आएगी नहीं। और तथा द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या क्या हो जाएगा आपका, भिन्न भिन्न, ये भी होता है। क्लियर, देखो यहां पर देखो द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न और यहां पर क्या बेटा परमाणु क्रमांक क्या है यहां पर समान है, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, समस्थानिक। दूसरा उदाहरण देखो, example two, eight O sixteen, eight O seventeen, eight O eighteen, ये आपका ऑक्सीजन के समस्थानिक हैं। क्लियर, ऑक्सीजन के देखो यहां पर परमाणु क्रमांक क्या है, समान है उस्ताद, लेकिन 16 17 18 द्रव्यमान संख्या क्या है यहां पर भिन्न भिन्न है, तो उसे हम क्या कहते हैं आपका समस्थानिक। तीसरा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल थ्री देख लो, सेवन एन क्या फोर्टीन, सेवन एन थर्टीन, ये देखो अब ये भी नाइट्रोजन के समस्थानिक है आपका, इसमें देखो सात और सात परमाणु क्रमांक क्या है समान है, लेकिन क्या द्रव्यमान संख्या क्या है भिन्न भिन्न है, उसे हम क्या कहते हैं आपका समस्थानिक। क्लियर, अब उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, समस्थानिक के बाद पढ़ेंगे हम समभारिक। ठीक है, तो क्लियर हो गया आपका कंसेप्ट। यहां से एक क्वेश्चन जरूर आता है।
समभारिक, समभारिक आइसोबार, ठीक है। अब आइसोबार तो एक्चुअली क्या होता है कि, कि आप किसी चीज में गैप नहीं दो, ब्रेन में अब नई ताजगी लेकर के आओ। आज आप इस समय समभारिक सीख रहे हो, ठीक है, सीखना जरूरी है, साइंस को आपको सीखना, सीखना पड़ता है, ठीक। तो समभारिक आइसोबार, इसमें क्या होगा, कोई भी चीज ले लो, इसमें भी आपका जैसे ले लिया जेड एक्स ए, अब तो इसमें आप पारंगत हो, जेड क्या है परमाणु क्रमांक, ए क्या है यहां पर द्रव्यमान संख्या, क्लियर हो गया, परमाणु का द्रव्यमान, और जेड क्या है परमाणु क्रमांक, ठीक। इसमें क्या होगा, अब आपको डिफिनीशन नहीं बताऊंगा, इसमें क्या होगा, परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न, भिन्न भिन्न, मतलब परमाणु क्रमांक मतलब जेड क्या होगा, अलग अलग होगा, भिन्न भिन्न, परंतु द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या समान होगी, समान होगी। समझ में आई गया। इसमें क्या है आपका परमाणु क्रमांक मतलब जेड क्या होगा, भिन्न भिन्न होगा, और क्या होगा द्रव्यमान संख्या क्या होगा यहां पर समान होगा। उदाहरण देखो, एग्जाम्पल मतलब उदाहरण देखो, सेवन एंड थर्टीन और आपका कार्बन सिक्स और थर्टीन, देख लो। अब इसमें क्या है, द्रव्यमान संख्या, परमाणु क्रमांक क्या है, भिन्न भिन्न है, इसका सात है, छह है, और द्रव्यमान संख्या क्या है इसका समान है, तेरह और तेरह है। तो इसका मतलब ये क्या हो गया आपका समभारिक। मैंने बता दिया, क्लियर करो, यहां पर सीखो कि परमाणु क्रमांक देखो इसका सात, इसका क्या है छह है, परमाणु क्रमांक क्या क्या है भिन्न भिन्न है, लेकिन द्रव्यमान संख्या क्या है समान, उसे हम क्या बोलते हैं आपका समभारिक। तो दूसरा उदाहरण ले लेते हैं, एग्जाम्पल यहां पर टू देख लो, सेवन एन फोर्टीन, ठीक है, और आपका कार्बन सिक्स फोर्टीन। फिर देखो वही आ गया। फिर आप यहां पर सीख सकते हैं, यहां पर देखो ये क्या हुआ, ये देखो ये भिन्न भिन्न है और ये क्या है आपका समान है, मतलब परमाणु क्रमांक समान, परमा द्रव्यमान संख्या समान, देखो चौदह चौदह द्रव्यमान संख्या समान, लेकिन परमाणु क्रमांक क्या है यहां पर भिन्न भिन्न है। इसे हम क्या कहते हैं आपका समभारिक। कुछ क्वेश्चन देता हूं मैं आपको, कमेंट में आपको बताना है, क्लियर, कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। कौन, अब मैं आपको कुछ क्वेश्चन बता देता हूं। क्वेश्चन फर्स्ट देखो, क्वेश्चन वन, ठीक, यूरेनियम बानवे दो सौ अड़तीस में न्यूट्रॉन एन तथा प्रोटॉन पी का मान, ठीक है, आपको समझ गए आप। Question two, one H one comma one H two comma one H three समस्थानिक या समभारिक क्या है, समस्थानिक है कि समभारिक है? क्वेश्चन नंबर ये आपका टू हो गया। अब क्वेश्चन नंबर थ्री, अब चल देखते हैं। यदि प्रोटॉनों की संख्या 20 तथा न्यूट्रॉनों की संख्या 31 है तो तत्व बताइए या उसका सिंबल, सिंबल पूछेगा, सिंबल आपको उसका बताना है कि कौन सा सिंबल होगा। जैसे उदाहरण के लिए X है, प्रोटॉनों की संख्या 20 है मतलब Z 20 हो जाएगा, और ये A है मतलब दोनों को जोड़ के दोगे तो सिंबल बन जाएगा। तो आपको ऐसे बताना है और कमेंट में आप इसे जरूर बताना। बड़ी मेहनत से वीडियो बनाई जाती है, मुझे भी अच्छा लगेगा। और एक बात और कि अगर वीडियो अच्छी लगी हो, काम के है आपके, आपको आगे भी बेनिफिट देगा। मैं आपको साइंस के अलग-अलग वीडियो हमेशा लेकर के आता रहूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आए।